एक वक्त था जब नरेंद्र मोधी के खिलाब खूब एजेंडा चलाया गया और 2000 के दशक की एक घटना को मुद्दा बनाकर ये बतानी की कोशिश की गई कि वो मुस्लिम विरोधी है ऐसे में जब 2014 में प्रधान मंतरी पद के लिए उनके नाम का एलान हुआ तो फिर इसी लौबी ने ये कहना शुरू कर दिया कि अगर मोधी प्रधान मंतरी बन जाते हैं तो इसलामिक देशों के साथ भारत के रिष्टे हर्ट से ज्यादा खराब हो जाएंगे लेकिन आज 9 साल बीद गये नरेंद्र मोधी को प्रधान मंतरी बने हुए तो सवाल ये है कि क्या इसलामिक देशों के साथ भारत के रिष्टे खराब हुए क्या भारत और इसलामिक देशों के बीच वैपार बंद हुआ क्या पीम मोधी इसलामिक देशों के विरोध में खड़े हो गए साउदी अरब के साथ भारत के रिष्टे ठीक हुए या फिर नहीं तो आज बात इसी मुद्दे पर होगी कि मोधी राज में कट्टर मुसलिम देश साउदी अरब के साथ भारत के रिष्टे कैसे है एक देश तुनता है वहीं भारत की बात करें तो आजादी के बात से ही दोनों देशों के बीच संबंध स्थापित हुए थे मोधी राज में तो दोनों देश के बीच रिष्टे एक नई उचाईयों पर पहुँच गए हैं दरसल जितनी बार भी पीम मोधी और साओधी अरब के क्राउन प्रिंस मोहमद बिल सल्मान की मुलाकात होती है उतनी बार भारत और साओधी अरब का एक नया अतिहास रच जाता है चाहे आतंगवाद के मुद्दे पर बात करनी हो या फिर पाकिस्तान के खिलाफ सक्त रुक अपनाने की साओधी अरब अधिकतर मौको पर भारत के साथ ही खड़ा रहा मोदी राज में दोनों देश रणनीतिक साजहदारी को अलग मुकाम तक पहुँचाने में भी सहमत है साओधी अरब और भारत के रिष्टे 1947 में राजनाइक संबंधों की स्थापना हुई 2010 में संबंध रणनीतिक साजहदारी तक पहुँचे 2014 में मोदी पी-म बने तो रिष्टे और गहरे हुए 2016 में पी-म मोदी को रियाद में साओधी अरब के सर्वोच नागरिक सम्मान यानि की किंग अब्दुल अजीद सैश दे नवाजा गया 2019 में मौमद बिन सल्मान और पी-म मोदी ने एक दूसरे देश का दोरा किया मतलब भारत और साओधी अरब के रिष्टे मोदी सरकार में लगातार बहतर हुए हैं G20 के मंच पर भी दोनों देशों के नेताउन के मुलाकात ने ये बता दिया कि राजनेक संबंध आगे और ज्यादा मजबूत होने वाले हैं यानि 2014 में जिन लोगों को ये लग रहा था कि नरेंद्र मोदी के पीम बनने से साओधी अरब जैसे कटर इसलामी देशों से भारत के रिष्टे खराब हो जाएंगे उन सब को जवाब मिल चुका है बताते चले कि साओधी अरब भारत का तीसरा सबसे बड़ा तेल और गैस आपूर्ती करता देश है भारत तेल और गैस के लिए साओधी अरब पर निरभर है भारत साओधी अरब का दूसरा सबसे बड़ा ट्रेड पार्टनर भी है वहीं साओधी अरब भारत का चौथा ये बेहज जरूरी है इसलिए मोदी राज में कटर मुस्लिम देश साउदी अरब के साथ भारत के रिष्टे लगतार बहतर बने हुए हैं और वैपार चल रहे हैं इससे ये साबित हो जाता है कि मोदी है तो मुंकित हैं फिलाल ये रिपोर्ट आपको कैसी लगी हमें कमेंट क अगर जरूर बताएं और ऐसी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब कर ले नमस्कार